हेलो नमस्ते, this is Abhishek and you watching to Nosp India. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि CMS या MCN क्या होता है, CMS MCN क्या होता है या आप अपना कैसे बना सकते हैं। जी हाँ, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना खुद का CMS या MCN कैसे बना सकते हैं। तो चलिए,
सब्सक्राइब कीजिए nospindia चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि हमारे वीडियो को सबसे पहले आप देख सकें।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो टॉपिक है, जैसा कि आपने थंबनेल देखा कि हम अपना खुद का CMS MCN कैसे बना सकते हैं, तो हम जानेंगे इस विषय में। पहले सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि CMS या MCN होता क्या है। दोस्तों CMS बोले तो कंटेंट मैनेजमेंट सर्विस और MCN मतलब multi channel network. CMS होता है हमारे जो कंटेंट हैं उसकी जो उसकी जो कंटेंट आईडी मिलती है वो होता है CMS। MCN जो होता है वो होता है multi channel network. दोनों को यदि डिवाइड किया जाए तो MCN जो है वो सॉफ्टवेयर लेवल वर्क है, जिसमें एक सॉफ्टवेयर होती है जिसमें हम 10-20 चैनलों को अपने साथ जोड़ते हैं। यदि हम अपने MCN में किसी को CMS देते हैं, किसी चैनल वाले को, that means कि उन्हें अब उनका जो उनके चैनल का जो पेमेंट होगा वो यूट्यूब नहीं देगा, गूगल नहीं देगा, एडसेंस नहीं देगा, वो कौन देगा? वो MCN देगा उनको। जी हाँ। अच्छा, इसमें एक बेनिफिट ये होता है कि जैसे गूगल एडसेंस में क्या होता है कि आपके सौ डॉलर जब तक नहीं होते तब तक आपको पेमेंट नहीं आता, लेकिन अगर आप MCN से हैं तो आपको आपकी कितनी भी दो तीन चार पाँच जितने भी डॉलर आपके होते हैं आप उसका पेमेंट ले सकते हैं। तो CMS और MCN आप अपना कैसे बनाएंगे? बहुत सारी कंपनियां हैं जिससे आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप चाहें तो अपना भी बना सकते हैं, उसका भी सिस्टम मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों होता क्या है, पहले CMS MCN बनाना बहुत आसान था। आज के तीन तीन साल तीन साल या पाँच साल पहले CMS MCN अपना खुद का बनाना बहुत आसान होता था, लेकिन आज के डेट में बहुत डिफ़िकल्ट है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो लोग CMS MCN चलाते हैं तो अपने मन की उन्होंने किया हमेशा। जैसे हम सपोज कीजिए हम किसी CMS को हम ज्वाइन किए, तो इसमें क्या होता है, लॉकिंग पीरियड होता है कि भैया आप CMS या MCN में, जैसे ये एक CMS हो गया, ये मैं हो गया, मेरा चैनल है, ये CMS हो गया, तो मैं इनके साथ जुड़ा, तो ये जुड़ने की जो आ, पीरियड होता है कि कितने दिन के लिए, मतलब हम CMS में सामने वाले के से उसके MCN से कितने दिन तक मैं जुड़ूंगा, मेरे पे डिपेंड है। तो क्या होता क्या था कि जो लोग होते थे तो वो जो छोटे चैनल वाले होते थे उनके साथ नाइंसाफ़ी होती थी। वो जैसे उनको जोड़ दिया, फिर जब सामने वाला निकलना चाहा कि हम आपके MCN में अब नहीं आएंगे या नहीं रहना चाहते हैं, अब हम निकलना चाहते हैं इससे, तो निकालते नहीं थे। तो इसको ध्यान में देते हुए यूट्यूब ने अब CMS और MCN को बनाना बहुत ही डिफ़िकल्ट कर दिया है पहले के अपेक्षा। पहले आसानी से बन जाता था, बट अब बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गया है CMS और MCN को बनाना। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप बनाएंगे अपना, तो उसके लिए एक सिस्टम है कि आपका एक चैनल होना चाहिए, वो चैनल मोनिटाइज होना चाहिए। उसके बाद आप गूगल को, यूट्यूब को एक मेल डालेंगे या उनको ट्वीट कीजिए कि सर मुझे अपना C M M C N बनाना है खुद का। आपको उसके लिए अपना सिस्टम बनाना होगा। आप एटलीस्ट कम से कम दो या तीन कॉपीराइट दीजिए पहले किसी को। जैसे आप किसी चैनल को पकड़िए, उनको सेम कंटेंट इस इस चैनल पे या उस चैनल पे डाल दीजिए, उसके बाद उस चैनल से कॉपीराइट डालिए, तब आप मेल डालिए। तो मेल में एक फॉर्म आएगा, वो फॉर्म का लिंक मैं दूंगा आपको। उस पर वो पूछेगा यूट्यूब आपसे कि इसके पहले आपने कॉपीराइट दिया है किसी को, तो आपको डालना होगा। फिर आपसे पूछेगा कि कब दिया था, तो वो डेट आपको डालना होगा। तो यही सब सिस्टम होता है। उसके बाद यूट्यूब आपको CMS का रिप्लाई देगा, CMS आपका तैयार हो जाएगा। अब आपको सॉफ्टवेयर टीम की आवश्यकता होगी। आप सॉफ्टवेयर बनवाएंगे, बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं। आप उनसे बोलेंगे कि मेरा काम है, मैं चैनलों को मैनेज करूंगा। तो जैसे उस पर सब कुछ पूरा एक डैशबोर्ड आपके आपके कंपनी के नाम से मिलेगा, जिस पे कि आप CMS MCN अपना चलाएंगे। तो सॉफ्टवेयर आप बनवाएंगे, उसके बाद वो आपके यूट्यूब अकाउंट से लिंक होगा। बाकी जितने भी चैनल आपसे आप जोड़ेंगे वो सब चैनल उसी के थ्रू आपको लिंक होगा। आप यूट्यूब एडसेंस सीधे आपको पेमेंट भेजेगा। आपके जितने भी चैनल आपसे लिंक है उनका payment YouTube AdSense, Google AdSense आपको भेजेगा। आप आप अपने जो आपके आपसे जो चैनल वाले लिंक हैं आप उन्हें पेमेंट उससे भेजोगे। अब सॉफ्टवेयर की क्या आवश्यकता पड़ती है, चूँकि आपके पास एक चैनल तो है नहीं, आपके पास लिंक होगा मल्टीपल चैनल, तो सबको मैनेज के लिए मैनेज करने के लिए सॉफ्टवेयर की आवश्यकता पड़ेगी, इसलिए सॉफ्टवेयर बनती है।
तो वही होता है multi channel network MCN और CMS content management services. तो I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और कुछ आधी अधूरी हो जो आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।